Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Innova Captab limited guys इस कंपनी का आई आईपीओ आने वाला आ रही है आज के दिन ओपन हो रहा है, जिसका हम लोग जानेंगे complete analysis, business model, price band, financial condition, performance, GMP, listing कितना मिलेगा, अप्लाई करें या फिर अवॉइड, इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये जो कंपनी है मेन लाइन कंपनी है Innova Captab limited, जो कि आज के दिन ओपन होने जा रहा है। बिजनेस की बात करें तो ये तीन बिजनेस सेगमेंट में फार्मास्यूटिकल कंपनी है जो कि तीन बिजनेस सेगमेंट में ऑपरेट कर रहा है। फर्स्टली कंपनी जो है कॉन्ट्रैक्ट डेवलपमेंट और मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज जो है सो इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनीज को प्रोवाइड करता है। सेकेंडली कंपनी जो है डोमेस्टिक बिजनेस डीलिंग करती है ब्रांडेड जेनरिक्स में। और थर्ड है, थर्डली यहाँ पे इंटरनेशनल बिजनेस है जो कि ब्रांडेड जेनरिक्स में डील करती है। मतलब कि कंपनी तीन बिजनेस सेगमेंट में ऑपरेट कर रही है। कंपनी के प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की बात करें तो इसमें इंक्लूड है tablets, capsules, dry syrups, dry powder, injections, ointments और लिक्विड मेडिसिन। और फाइनेंशियल ईयर 23 और 3 मंथ्स एंडेड 23-4 के जो फर्स्ट क्वार्टर में कंपनी जो है अराउंड 600 से ज़्यादा डिफरेंट टाइप ऑफ जेनरिक्स को सेल कर चुका है और प्रोड्यूस और सेल कर चुकी है। यहाँ पे इन सभी प्रोडक्ट्स जो है ये सभी डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, कंपनी का खुद का ब्रांड है इसके अंडर। और इंडियन मार्केट में जो कि एक लगभग 5000 डिस्ट्रीब्यूटर्स इसके पास और स्टॉकिस्ट है और अराउंड 1,50,000 रिटेल फार्मेसीज है इसके थ्रू जो है सो अराउंड इसका नेटवर्क है जिसके थ्रू इंडियन मार्केट में कंपनी का खुद का ब्रांड जो है सो डिस्ट्रीब्यूट कर चुका है प्रोडक्ट्स को अपने ब्रांड के अंडर और इन सभी जगह पे। और इसके साथ साथ ऐड किया गया कि कंपनी जो है अपने ब्रांडेड जेनरिक प्रोडक्ट्स को अराउंड 20 और 20 एंड 16 कंट्रीज़ में, 23 का फिनेंशियल में, मतलब कि 23 का फिनेंशियल में 20 कंट्रीज़ में और फर्स्ट क्वार्टर 24 में 16 कंट्रीज़ में जो है सो डिस्ट्रीब्यूट कर चुका है, मतलब कि एक्सपोर्ट कर चुका है अपने ब्रांडेड जेनरिक्स को, आ, मतलब कि विदेशों में, फॉरेन कंट्रीज़ में। और 31 अक्टूबर 2023 का डेटा के अकॉर्डिंग अराउंड 29 साइंटिस्ट्स और इंजीनियर्स की इसके पास टीम है जो कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट लेबोरेटरीज में काम कर रहे हैं। मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ बुड्डी हरियाणा में इसके मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है। कंपनी का कस्टमर बेस की बात करें तो इसमें इंक्लूड है Cipla, Glenmark, Wockhardt, Corona Remedies Private Limited, Emcure Pharmaceuticals, Lupin, Intas Pharmaceuticals, Lee Ford Health Care, Medley Pharmaceuticals, Cassette Pharmaceuticals, Eris Health Care, Indoco Remedies, JB Chemical and Pharmaceuticals, Oaknet Health Care Private Limited, Zuventus Health Care, Ajanta Pharma, Mankind Pharma, Smart Laboratories, मतलब बहुत बड़े बड़े कंपनी जिसके जो है सो क्लाइंट्स है। और अगर हम 31 अक्टूबर की बात करें तो around 200 active product registration company के पास हो चुका है, मतलब ट्वेंटी टू हंड्रेड एक्टिव प्रोडक्ट को रजिस्ट्रेशन कर चुका है और 20 रजिस्ट्रेशन जो है सभी पेंडिंग में है जो कि रिन्यूएबल करना चाह रही है इंटरनेशनल अथॉरिटीज़ के साथ। और इसमें ऐड किया गया 218 नए रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन भी जैसे प्रोसेस में है इंटरनेशनल अथॉरिटीज़ के साथ, जैसे प्रोसेस में, मतलब कि कंपनी का इनलाइन प्रोसेस बहुत सारा है, मतलब कि अभी इसका जब ये, जब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद कंपनी को बहुत अच्छा बेनिफिट मिल सकती है। वहीं अगर हम फिनेंशियल की बात करेंगे उससे पहले कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की बात करें तो लीडिंग प्रेजेंस और one of the fastest growing C D M O है इंडियन फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन मार्केट में, और वेल एस्टैब्लिश रिलेशनशिप बना रखा है marquee C M C D M O customer base के साथ। हाईली इफिशियंट ऑपरेशन जिसमें इंक्लूड है वर्ल्ड क्लास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज और supply chain. Rapidly growing domestic और international export branded generic business है जो कि रैपिडली ग्रोथ कर रही है डोमेस्टिक और इंटरनेशनल एक्सपोर्ट में। Strong R and D focus है, मतलब कि आर एन डी फोकस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है आर एन डी, जिसके कारण ये फोकस कर रही है जिसमें कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को जो है सो इंक्रीज करने में बिल्ड कर सके और अट्रैक्ट और रिटेन कर सके कस्टमर्स को। कंसिस्टेंट फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है और एक्सपीरियंस प्रोमोटर्स और मैनेजमेंट की टीम है। वहीं अगर हम प्रोमोटर्स की बात करें तो मनोज कुमार लोहारीवाला और विनायक कुमार लोहारीवाला इसके प्रोमोटर है। और यहाँ पे अगर हम इसके फाइनेंशियल की बात करें तो 21 में 412 करोड़ का रेवेन्यू, 34.5 करोड़ का प्रॉफिट, 22 में 803.4 करोड़ का रेवेन्यू, 63.9 करोड़ का प्रॉफिट, 23 में 935.5 करोड़ का रेवेन्यू, 67.9 करोड़ का प्रॉफिट है। तो ऐसे कि कंपनी का टॉप लाइन में रेवेन्यू में बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ, लेकिन बॉटम लाइन में 22 तक बहुत अच्छा ग्रोथ हुआ, लेकिन 23 में उतना अच्छा ग्रोथ नहीं कर पाई है, मतलब एवरेज ग्रोथ किया, उतना अच्छा ग्रोथ नहीं कर पाई। और अगर हम 20 की बात करें, 24 की बात करें तो फर्स्ट क्वार्टर में 234 करोड़ का रेवेन्यू है, 17.5 करोड़ का प्रॉफिट है। तो यहाँ पे गाइस कंपनी का फिनेंशियल देखें तो अच्छी खासी का टॉप लाइन में स्टेबिलिटी ग्रोथ है, लेकिन बॉटम लाइन में उतना अच्छा ग्रोथ नहीं कर पाई है 23 में, जबकि 22 में ग्रोथ देखने को मिला है। पी रेशियो 37.73 टाइम का है, R O E twenty four point five eight percent का, R O C twenty two point six one percent का अच्छी मेंटेन कर रखा है। डेट टू इक्विटी 0.85 का, E P S fourteen point one six rupees का, रिटर्न ऑन नेटवर्थ 24.58% का देखने को मिल रही है। इसके कॉम्पिटिटर की बात करें तो टॉरेंट फार्मास्यूटिकल है, लॉरस लैब्स है, अजंता फार्मा है, जेबी केमिकल्स है, नाटको फार्मा इसके competitor Eris life science, Indoco remedies, Suven pharmaceutical, Windlas biotech जैसी बहुत सारी कंपनी इसके कॉम्पिटिटर है। Promoter holding pre issue 66.85% का, पोस्ट इशू 51.68% की प्रमोटर होल्डिंग देखने को मिल जाएगी। रजिस्ट्रार है के फिनटेक और lead manager JM financial ICICI securities limited इसके लीड मैनेजर है। वहीं अगर हम बात करेंगे गाइस कंपनी के आ, इसके डिटेल्स की बात करें तो कंपनी 21 दिसंबर को ओपन हो रहा है, आज के दिन 26 दिसंबर को क्लोज किया जाएगा। Book build issue IPO 570 crore का फंड रेज किया जा रहा है, one crore twenty seven lakh twenty three thousand two hundred thirteen fourteen shares का इशू करके, जिसमें fresh issue seventy one lakh forty two thousand eight hundred fifty nine seven shares का इशू कर रही है, जो कि 320 करोड़ का, और ऑफर फॉर सेल के थ्रू fifty five lakh eighty thousand three hundred fifty seven shares का इशू कर रही है, 240 करोड़ का, 250 करोड़ का फंड रेज हो रहा है। टेन रुपीज़ का face value 426 to 448 rupees per share की प्राइस बैंड, 33 शेयर्स की लॉट साइज, बीएसई एनएसई दोनों में लिस्टेड होगा। क्यूआईबी ऑफर दिया गया 50%, एचएनआई 15%, रिटेल 35% का ऑफर दिया गया है।
अलॉटमेंट डेट है 27 दिसंबर का, रिफंड्स रिलीज किया जाएगा 28 को और शेयर्स डीमैट अकाउंट में क्रेडिट होगा 28 दिसंबर को। लिस्टिंग डेट रखा गया 29 दिसंबर का। वहीं अगर हम बात करेंगे गाइस कंपनी के ऑब्जेक्टिव का, तो ऑब्जेक्टिव क्या है कि इसका लोन है इस पर जो कि रिपेमेंट या प्रीपेमेंट करना चाहती है। इसके सब्सिडरी है जो कि यू एम एल, इसमें Investment करना चाहती है, जो कि इसमें Investment करके इसका जो लोन्स है आउटस्टैंडिंग लोन इसको रीपेमेंट या प्रीपेमेंट करना चाह रही है और वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट को फंडिंग चाहती है, जनरल कॉर्पोरेट पर्पज के लिए आईपीओ लाया गया है। तो ओवरऑल अगर हम देखेंगे इसके gmp की बात करें तो कंपनी का जो gmp इसका ट्रेंड कर रही है अराउंड 210 का gmp देखने को मिल रहा है। Sixty six, sorry, forty six point eight eight percent की लिस्टिंग मिलने के चांस है, six hundred fifty six percent rupees पे लिस्टिंग होगा, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग लिस्टिंग दे रही है company. Company overall branded generic pharmaceutical product manufacturer है डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मार्केट्स के लिए। यहाँ टॉप एंड बॉटम से अच्छी ग्रोथ देखने को मिला है। लेकिन अभी यहाँ पे कंपनी शेयर बाई कंपनी के द्वारा शेयर बायो का जो है एक्विजिशन एक्विजिशन हुआ है, जिसके कारण यहाँ पे जो है सो सिनर्जेटिक, सिनर्जिस्टिक ग्रोथ प्लान्स भी कंपनी लेके आई है और नए प्रोडक्ट पोर्टफोलियो भी इसका मतलब केयरिंग के लिए है, जो कि और प्लस एक जम्मू में एक नया प्लांट अपकमिंग है जो कि सेटअप करना चाह रही है। 24 के अर्निंग के अकॉर्डिंग फुल्ली प्राइस रखा गया, तो कह सकते हैं एक्सपेंशन के बाद कंपनी का ब्राइट प्रॉस्पेक्ट हो सकता है। इसलिए अगर आप मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए Investment करने का सोच रहे हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लिस्टिंग के लिए अप्लाई करने का सोच रहे हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल कंपनी है। तो अब हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.